Welcome to our channel. दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे उत्तराखंड में Rte form 2022 को आप किस तरीके से मोबाइल में ही फिल कर सकते हैं। यदि आप पहली बार हमारे चैनल में आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उत्तराखंड में आरटीई के फॉर्म को ऑनलाइन फिल करने के लिए आपको आरटीई वन टू वन की वेबसाइट पर आ जाना, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टी के थ्रू एडमिशन केवल प्री प्राइमरी क्लासेस और क्लास वन में हो सकता है। तो प्री प्राइमरी के लिए जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपके बच्चे की एक अप्रैल 2017 से इकतीस मार्च 2019 के बीच में होना चाहिए। यदि इस डेट के बीच में आपके बच्चे की डेट ऑफ बर्थ है तो प्री प्राइमरी के फॉर्म आप ऑनलाइन फिल कर सकते हैं। यदि आपके बच्चे की डेट ऑफ बर्थ एक अप्रैल 2016 से इकतीस मार्च 2017 के बीच में है तो आप पहली कक्षा के लिए ऑनलाइन फॉर्म फिल कर सकते हैं। ऑनलाइन फॉर्म फिल करने के लिए आपको छात्र पंजीकरण का एक टैब मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना होगा। ऑनलाइन फॉर्म फिल करने के बाद आपको अपने आवेदन पत्र का प्रिंट आउट निकालना होगा और प्रिंट आउट के साथ जितने भी डॉक्यूमेंट आप इसमें लगाएंगे उसकी दो कॉपी आपको अपने नज़दीक के खंड शिक्षा अधिकारी कार्यालय में जमा करना होगा। उसके बाद एक रिज्यूम रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दे रखा है। यदि आप फॉर्म भरते वक्त आपको किसी टैब में असुविधा होती है तो वो रिज्यूम रजिस्ट्रेशन बटन का यूज़ करके आप अपने फॉर्म को रिज्यूम कर सकते हैं, ताकि बाद में आपको नए सिरे से आवेदन ना करना पड़े। डिटेल के अंदर सबसे पहले बच्चे का नाम आप अंग्रेजी में लिखेंगे, उसके बाद मिडिल नेम यदि है तो आप लिख सकते हैं, अदरवाइज छोड़ सकते हैं, और लास्ट नेम यदि है तो लिख सकते हैं, अदरवाइज छोड़ सकते हैं। उसके बाद जेंडर सेलेक्ट करना होगा, फिर डेट ऑफ बर्थ इस कैलेंडर की सहायता से आपको सेलेक्ट करना होगा, फिर डेट ऑफ बर्थ के अनुसार आपको यहाँ क्लास सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, फिर आपको मोबाइल नंबर टाइप करना होगा पेरेंट्स का, और ईमेल आईडी भी पेरेंट्स का यहाँ टाइप करना होगा। फिर बच्चे का आधार संख्या आप यहाँ टाइप कर सकते हैं, यदि आधार संख्या नहीं है तो बच्चे का आधार के लिए यदि आपने नामांकन करा रखा है तो नामांकन संख्या भी राइट हैंड साइड में आप टाइप कर सकते हैं। उसके बाद बच्चे का passport size choose file option की सहायता से आप सेलेक्ट कर लेंगे, फिर आप सेव ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। ऐसे ही आप अपने बच्चे का डेट ऑफ बर्थ यहाँ टाइप कर देंगे। टाइप करने के बाद आपको डेट ऑफ बर्थ के अनुसार यहाँ क्लास सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा। जैसे ये जो डेट ऑफ बर्थ है वो क्लास वन में एडमिशन के लायक है तो आपको यहाँ क्लास वन दिखाई दे रहा होगा। यदि आप अपने बच्चे का डेट ऑफ बर्थ यहाँ सत्रह या उन्नीस रखते हैं तो आपको यहाँ प्री नर्सरी का ऑप्शन भी दिखाई देगा। सेव ऑप्शन में क्लिक करने से पहले आपके द्वारा भरी गई सारी सूचनाओं को एक बार आप बेहतर तरीके से निरीक्षण कर लेंगे। आपके द्वारा संतुष्ट होने के बाद ही आप सेव ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का मैसेज आ जाएगा, पते में अपना वही पता डालें जो आपके प्रमाण पत्र में है, गलत पाए जाने पर आवेदन खारिज कर दिया जाएगा। तो आपको I agree वाले बटन पर क्लिक करना होगा। तो पते के रूप में आप यहाँ आधार कार्ड का यूज़ कर सकते हैं या फिर स्थायी निवास प्रमाण पत्र का यूज़ कर सकते हैं। तो जो भी एड्रेस आपके आधार कार्ड या फिर स्थायी निवास में हो, सेम वही एड्रेस आपको डालना होगा। बाद आपको अपना रजिस्ट्रेशन आईडी प्राप्त हो जाएगा, आप इसका स्क्रीनशॉट खींच के रख सकते हैं। उसके बाद आपको कुछ और डिटेल भरना होगा। इसमें लिखा है माता पिता अभिभावक का विवरण, तीनों में से किसी एक का विवरण आपको भरना होगा। या तो आप फादर का डिटेल भर सकते हैं, मदर का भर सकते हैं या गार्जियन का भी भर सकते हैं। तो फादर का डिटेल यदि आपको भरना है तो फादर में आप चेकबॉक्स लगा देंगे, यदि आपको मदर का डिटेल भरना है तो मदर में चेकबॉक्स लगा लेंगे। उसके बाद फादर डिटेल में पिता का नाम आपको यहाँ टाइप करना होगा अंग्रेजी में। उसके बाद पिता का व्यवसाय आपको सेलेक्ट करना होगा। तो जो भी पिता का व्यवसाय है उसको आप सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे सेल्फ एम्प्लॉयड यदि आप सेल्फ एम्प्लॉयड है या बिजनेस है तो बिजनेस सेलेक्ट कर सकते हैं, गवर्नमेंट सर्विस सेलेक्ट कर सकते हैं, प्राइवेट जॉब करते हैं तो वो सेलेक्ट कर सकते हैं, होम मेकर सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि आप इसमें से कोई भी ऑप्शन आपके पास नहीं है तो आप अदर भी यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको कैटेगरी सेलेक्ट करना होगा। कैटेगरी में आप ई डब्ल्यू एस सेलेक्ट तब कर सकते हैं जब आपके पास इनकम सर्टिफिकेट हो पचपन हज़ार से कम वार्षिक का, या फिर बी पी एल कार्ड प्रमाण पत्र हो। बी पी एल कार्ड प्रमाण पत्र आपके ग्राम में सेक्रेटरी से बन सकता है, इसको आप फ्री ऑफ कॉस्ट बना सकते हैं। और इनकम सर्टिफिकेट बनवाने में कम से कम दस से पंद्रह दिन का समय लगता है, लेकिन इनकम सर्टिफिकेट में कम से कम जो कि इनकम होनी चाहिए वो वार्षिक पचपन हज़ार से कम होनी चाहिए। पचपन हज़ार से ज़्यादा यदि होगी तो आपका आवेदन निरस्त हो सकता है। यदि आप अपवंचित वर्ग सेलेक्ट करते हैं तो आपके पास अनुसूचित जाति का प्रमाण पत्र होना चाहिए या फिर अनुसूचित जनजाति का प्रमाण पत्र होना चाहिए या फिर ओबीसी का सर्टिफिकेट होना चाहिए कम से कम साढ़े चार लाख से कम इनकम का। यदि बच्चा अनाथ है तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। एच I V positive के बच्चे भी इसी ग्रुप में आ जाएंगे। और उसके बाद विधवा, तलाकशुदा की महिलाएं और जो तमाम सारी इसमें दे रखा है डिसेबल चाइल्ड या विकलांग बच्चा, तो यदि इसका प्रमाण पत्र आपके पास है तो आप अपवंचित वर्ग को सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि आप बीपीएल कार्ड या फिर आय प्रमाण पत्र सेलेक्ट करते हैं तो आपको आय प्रमाण पत्र या बीपीएल प्रमाण पत्र जारी करने वाले तहसील का नाम यहाँ लिखना होगा। उसके बाद बीपीएल कार्ड का आवेदन संख्या या फिर आय प्रमाण पत्र का प्रमाण पत्र संख्या आपको यहाँ पे लिखना होगा। उसके बाद सेव ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। इस डिटेल के अंतर्गत सबसे पहले आपको अपना राज्य सेलेक्ट करना होगा, फिर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होगा एरो बॉक्स की सहायता से, फिर ब्लॉक सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद यदि आप ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं तो रूरल सेलेक्ट करेंगे, यदि आप शहरी क्षेत्र से आते हैं तो अर्बन सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यदि आप शहरी क्षेत्र से आते हैं तो नगर पालिका, नगर निगम या नगर पंचायत में से कोई भी आप एक सेलेक्ट कर लेंगे। यदि आप शहरी ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं तो आपको यहाँ पे अपने ब्लॉक का नाम सेलेक्ट करना होगा। यदि आप ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं तो वार्ड या ग्राम पंचायत का चयन करेंगे। उसके बाद आपको वार्ड का नाम यहाँ पे सर्च करना होगा। एरो बॉक्स की सहायता से आप वार्ड का नाम यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे, फिर पिन कोड लिखना होगा। उसके बाद आपको अपने घर का कंप्लीट एड्रेस आपको यहाँ पे लिखना होगा और वो एड्रेस आपके आधार कार्ड या फिर जो भी आप एड्रेस प्रूफ लगाना चाहते हैं उसमें होना चाहिए। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे सेव ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके सामने डॉक्यूमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आपको स्कूल को रिपोर्ट करते समय दिखाए जाने वाले दस्तावेज के रूप में सबसे पहले जन्म प्रमाण पत्र सेलेक्ट करना होगा। तो जन्म प्रमाण पत्र के रूप में आप बर्थ सर्टिफिकेट बच्चे का सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको डाउनलोड ऑप्शन नीचे मिल जाएगा, डाउनलोड करके आप इसको भी सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर बच्चे का आधार कार्ड भी यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद राइट हैंड साइड में पेरेंट्स आईडी के रूप में आप voter card, Aadhaar card, driving licence या पैन कार्ड में से कुछ भी पैन का कोई भी प्रमाण पत्र आपके पेरेंट्स के पास है तो आप यहाँ से एरो बॉक्स में सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद एड्रेस प्रूफ के रूप में आप ration card, voter card, Aadhaar card, driving licence, electricity bill, residential certificate या बैंक पासबुक में से कोई भी एक आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग में यदि आप, आप हैं तो आपको राशन कार्ड सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपको नीचे लिखा है आवश्यक दस्तावेज सूची में परिवर्तन के अधीन है, स्वीकार किए गए दस्तावेजों की सूची पर आप अपने B R C, C R C, deputy E O से परामर्श कर सकते हैं। उसके बाद आपको सेव ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। तो आपके सामने सेलेक्ट स्कूल का ऑप्शन आ जाएगा। सभी उपलब्ध स्कूलों की सूची आपको देखनी पड़ेगी। यहाँ पे आपको जब पेज को नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको अब अपने नियर अबाउट जितने भी स्कूल है उसके नाम आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। जैसे यहाँ पे लिखा है कि वन अवेलेबल चॉइस, तो जो भी एड्रेस हमने यहाँ पे दिया है उसके अनुसार एक स्कूल का नाम हमें यहाँ पे मिल रहा है। आपके केस में हो सकता है कई सारे स्कूल का नाम आपको यहाँ पे दिखाई दे, तो आपको प्लस बटन के टैप करके आपको यहाँ पे स्कूल सेलेक्ट करना होगा। ये आपको अपने राज्य की सारे स्कूलों की सूची देखनी है तो यहाँ पे एक ऑप्शन दे रखा है सभी उपलब्ध स्कूलों की सूची देखें। इस पर टैप करके आपके नियर अबाउट या आपके राज्य में जितने भी स्कूल आरटी के में पंजीकृत है उसकी सूची को आप यहाँ से देख सकते हैं। आपको लगता है कि आपके नियर अबाउट में और भी स्कूलों का नाम होना चाहिए तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे रिपोर्ट का। आप इस रिपोर्ट बटन पर क्लिक करके जिस भी स्कूल के खिलाफ रिपोर्ट करना चाहते हैं तो उस स्कूल का नाम यहाँ टाइप करके रिपोर्ट कर सकते हैं। हम जितने स्कूलों का नाम हो आपको यहाँ पे सर्च करने का ऑप्शन मिलता है, आप उसको सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद आपको एक चेकबॉक्स लगाना होगा। चेकबॉक्स लगाने के बाद आपको पेज को नीचे स्क्रॉल करना होगा। स्क्रॉल करने के बाद आप यहाँ पे दो ऑप्शन है, सेव एंड सबमिट लेटर। इस बटन की यूज़ करके आप बाद में भी सबमिट कर सकते हैं, या फिर यदि आपको लगता है कि आपने जो भी इन्फॉर्मेशन भरा है एकदम सही है तो आपको सेव एंड कंटिन्यू ऑप्शन पे सामने फॉर्म को प्रीव्यू करने का ऑप्शन आ जाएगा। आप दिए गए जानकारी को ध्यान से देख लेंगे, जो भी जानकारी आपने भरी होगी उसको एक एक करके बारीकी से देख लेंगे। यदि आपको कन्फर्म हो जाता है कि आपने जो भी जानकारी आपने भरी है वो एकदम सही है तो आप यहाँ अप्लाई नाउ पे बटन पर क्लिक कर देंगे। यदि आप एडिट करना चाहते हैं तो एक एडिट डिटेल वाला ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके आप एडिट भी कर सकते हैं। बाद आपके सामने कुछ इस तरह का मैसेज आ जाएगा, congratulation you have successfully submitted your application. आपको यहाँ रजिस्ट्रेशन नंबर दिखाई देगा और प्रिंट एप्लीकेशन का ऑप्शन दिखाई देगा। आप यहाँ से इस एप्लीकेशन को प्रिंट आउट कर सकते हैं या पीडीएफ फॉर्म में डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद आपको अपने ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर के वहाँ जाना होगा और इस पीडीएफ को प्रिंट आउट निकालने के बाद इसके साथ दो कॉपीज़ आपको लेके जानी होगी। जितने भी डॉक्यूमेंट्स आपने फिल किए थे उसको आपको ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर में जमा करवाना होगा। तो ये था आज का वीडियो। इस वीडियो के रिगार्डिंग यदि आपको कोई जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक प्रोवाइड हो जाएगा, जहां से भी आप हमें संपर्क कर सकते हैं। मिलते हैं अगले एक ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। बाय बाय, जय हिंद।